नमः शिवाय। Mere sang ki auraten इस पाठ को हम पढ़ रहे थे। आप अपनी बुक में पेज नंबर 18 सेकंड पैराग्राफ निकालिए। यहाँ पर लेखिका अपनी परदादी का वर्णन करते हुए कह रही हैं कि उनके सामने यदि कोई नामी चोर भी आ जाए तो वो भी अफरा तफरी में पड़ जाता था, और इसी का वर्णन करते हुए वो बता रही हैं कि कब ऐसा हुआ था। हुआ यूँ था कि किसी शादी के सिलसिले में नकुड़ की हवेली के तमाम मर्द बारात में दूसरे गांव गए हुए थे। घर में शादी थी किसी की, किसी लड़के की, और शादी वाले दिन सारे घर के जो मर्द थे वो बारात में चले गए थे और घर पर सिर्फ महिलाएं ही थी। नकुड़ गांव, लेखिका की जो गांव था उसका गांव का नाम था नकुड़, और वो बता रही हैं कि शादी के सिलसिले में जब सारे घर के जो पुरुष थे वो बारात में चले गए तो सिर्फ महिलाएं ही बची हुई थी और वे पूरी तरह से तैयार होकर के रत जगह मना रही थी। मर्द जब बारात में चले जाते हैं तो यहाँ पर घर पर रात में महिलाओं का कार्यक्रम होता है, तो वही कार्यक्रम वो सब कर रही थी। नाच गाने और ढोलक की थाप के शोर में नामी चोर कब सेंध लगाकर हवेली में घुसा किसी को खबर नहीं हुई। इधर नाच गाना चल रहा था, ढोलक बज रही थी और किसी को पता भी नहीं चला कि कब एक चोर सेंध लगाकर, सेंध लगाना यानी पहले क्या होता था कि मिट्टी की दीवार बनी होती थी तो चोर जब सेंध लगाते थे तो दीवार को काट करके उसी से अंदर घुस जाते थे। तो चोर सेंध लगा करके हवेली में घुस गया और किसी को भी इस बात का पता नहीं चला। पर चोर था बदकिस्मत। लेखिका कह रही है पर किस, चोर की जो किस्मत थी वो अच्छी नहीं थी। क्यों? क्योंकि वो जिस कमरे में घुसा उसमें माँ जी सोई हुई थी। लेखिका की जो परदादी थी, चोर उसी कमरे में घुसा जिसमें वो सो रही थी। औरतों के शोर से बचने को वे अपना कमरा छोड़ दूसरे में जा सोई थी। चूँकि घर में शादी वाला माहौल था तो बहुत सारे लोग इकट्ठा हुए थे और बहुत ज़्यादा नाच गाना हो रहा था, शोर हो रहा था, तो दादी ने क्या किया कि वो अपना कमरा छोड़ करके दूसरे कमरे में जा कर के सो गई थी और जिस कमरे में वो सोई थी, सोई हुई थी उसी कमरे में चोर सेंध काट करके घुसा। चोर बेचारा तमाम जुग्राफिया दिमाग में बिठला कर उतरा था। चोर उनके घर का जो भी, जो भी उनका घर था, कहाँ पे कौन सा कमरा होगा, वो सब कुछ अच्छी तरह से पता लगा करके उस कमरे में घुसा था। लेकिन उसे पता नहीं था कि आज जो बड़ी बूढ़ी पुरखिन हैं, यानी कि जो परदादी हैं, आज वो अपना कमरा छोड़ करके इस कमरे में सोएंगी। खैर, बुढ़ापे की नींद ठहरी चोर के दबे पांवों की आहट से ही खुल गई। बुढ़ापे की नींद ठहरी यानी बहुत कच्ची नींद वो सोती थी। जैसे ही थोड़ी सी भी आहट हुई, नींद खुल जाती थी। तो जैसे ही चोर कमरे में घुसा, उसके पैरों की जैसे ही थोड़ी सी भी आहट हुई, दादी की जो परदादी थी उनकी तुरंत नींद खुल गई और वो बहुत आराम से उससे पूछती हैं कि कौन है। और चोर जो था वो बोला, जी मैं। तब जो दादी थी वो कहती हैं कि ठीक है, पानी पिला। तब चोर को बड़ा आश्चर्य होता है कि वो मुझसे पूछ रही हैं, तो वो बहुत ऐसे ही प्रश्नवाचक प्रश्न करता है, जी मैं मैं पानी पिलाऊं? चोर बहुत झिझक करके यह प्रश्न करता है। तब तक माँ जी बिस्तर के बराबर में टटोल कर देख चुकी थी, लोटा खाली था। दादी जो थी वो बहुत बुद्धिमान थी, वो जानती थी कि उनके जो कमरे में है वो चोर घुस चुका है। तब भी वो बिना घबराए पहले उठती हैं और अपने बिस्तर के बराबर में, शायद वहाँ पर टेबल वेबल रखी होगी, तो वहाँ पर टटोल कर देख चुकी थी, जो उनका पानी पीने वाला लोटा था वो खाली था इस समय। तब वो चोर से कहती हैं कि ऐसा कर, ये लोटा ले और कुएँ से पानी भर के ला, पर देख कपड़ा कस कर बांधे रखियो और तरीके से छानियो। फिर वो कहती है ये लोटा ले और बाहर कुआँ है, वहाँ कुएँ से पानी भर के ले आ, पर एक चीज़ ध्यान रखना कि जो लोटा है उस पर कपड़ा कस करके बांधना और पानी अच्छे से छान करके ले आना। और चोर उनके इस तरह से ऑर्डर देने पर घबरा जाता है और वो वो तो कहती है कि लोटे पर कपड़ा अच्छे तरीके से बांधना, पर चोर बहुत घबरा जाता है और वो सोचता है कि दादी इतने अंधेरे में ये कैसे जान गई कि मेरे मुंह पर कपड़ा बंधा हुआ है और कमर में भांग। तरीके से छानियो, वो पानी छानने के लिए दादी कह रही हैं और जो चोर है वो समझता है कि मेरे कमर में जो भांग बंधी हुई है वो उसको अच्छे से छान करके लाने के लिए कह रही हैं। भगवान से उनका तार जुड़े होने की खबर उसे थी। चोर भी ये जानता था कि दादी ईश्वर से जो भी मांगती हैं, भगवान के साथ इनका सीधा सीधा कनेक्शन है, बेतार का तार भगवान के साथ दादी का जुड़ा हुआ है, वो जो भी मांगती हैं वो उनकी मन्नत पूरी हो जाती है। इस बात का पता चोर को भी था। पर बुढ़िया भांग भी छानती होगी, एकदम यकीन न हुआ। पर वो ये सोचता है कि ये जो बुढ़िया दादी है वो भांग भी पीती होगी, खाती पीती होगी, उसे एकदम इस बात का विश्वास नहीं था। इसी से वो बहुत हैरान और परेशान था। तब दादी उससे कहती है, जल्दी कर भाई, बड़ी प्यास लगी है। तब चोर कहता है कि पर मैं तो चोर हूँ, चोर इतना घबरा गया था कि दादी की बातों से वो और भी ज़्यादा घबराहट में आकर अपनी सच्चाई बता देता है और कहता है कि मैं तो चोर हूँ, और वो अपना सच बता देता है। तब दादी कहती है, चोर है तो हुआ करे, प्यासे को पानी तो पिला दे, पर देख मेरा धर्म न बिगाड़ियो, लोटो, लोटे के मुंह से कपड़ा न हटाइयो, हाथ रगड़ कर धो लीजो और पानी कपड़े से छान कर भरियो। तब दादी कहती है, चोर है तो हुआ करे, मेरी बला से क्या मुझे पानी नहीं पिलाएगा, मैं तो प्यासी हूँ, पर एक चीज़ ध्यान रखना कि मेरा धर्म भ्रष्ट मत करना और लोटे के मुंह पर जो कपड़ा बंधा हुआ है उसको हटाना नहीं, हाथ रगड़ करके लोटे को अच्छी तरह से धो लेना और पानी कपड़े से छान करके ही भरना। तब चोर को बहुत आश्चर्य होता है और कहता है वो कि क्या आप चोर के हाथ का पानी पी लोगी? तब दादी कहती है, कहा ना, रगड़ कर धो लीजो, सब नाच गाने में लगे हैं, तेरे और भगवान के सिवा कौन धरा है जो पिलाएगा। तब दादी कहती हैं कि मैंने तुझसे बार बार कहा कि तू लोटे को अच्छी तरह से बाहर से रगड़ करके धो लेना, यहाँ तो सब नाच गाने में लगे हुए हैं, कोई भी मेरी बात नहीं सुनेगा, तो इस समय सिर्फ तू है और मेरा ईश्वर है और तुम दोनों के अलावा और कोई भी यहाँ पर नहीं है जो मुझे पानी पिलाएगा। भगवान वहीं कहीं उसके बराबर में धरे हैं। सुनकर चोर कुछ ऐसा अकबकाया कि लोटा उठाकर चल दिया। और जैसे ही दादी कहती है कि तेरे और भगवान के सिवा और कौन है जो मुझे पानी पिलाएगा, तब चोर समझता है कि शायद उसके आसपास कहीं भगवान भी हैं रखे हुए, और इस तरह से वो ऐसा सोच करके वो और भी ज़्यादा घबरा जाता है और लोटा उठा करके पानी भरने के लिए चल जा, चला जाता है। पूरी एहतियात, एहतियात के साथ पानी भर कर लौटा तो पहरेदार ने धर दबोता, दबोचा। जब वो पूरी सतर्कता के साथ पानी भर करके लौटा तो रास्ते में जो पहरेदार था उसने उसे चोर को पकड़ लिया। कुएं पर देख लिया गया था। क्यों? क्योंकि पहरेदार ने उसे कुएं पर पानी भरते हुए देख लिया था और वो जान गया था कि ये चोर है। तब माँ जी ने लोटे का आधा पानी खुद पीकर बाकी चोर को पिला दिया और कहा, एक लोटे से पानी पीकर हम माँ बेटे हुए। अब बेटा चाहे तो तू चोरी कर चाहे खेती कर। और जब वो पानी पकड़ लिया जाता है तो दादी के पास लाया जाता है और दादी क्या करती हैं कि चोर के हाथ से वो पानी, लोटे का पानी लेकर के आधा पानी खुद पीती हैं और जो बचा हुआ पानी था उन्होंने उसको चोर को पिला दिया और कहा, हम दोनों ने एक ही लोटे से पानी पी लिया, अब हम माँ बेटे हो गए, हमारा रिश्ता माँ और बेटे का हो गया। तो बेटा अब तो ये तेरी इच्छा पर है कि तेरी मर्जी है कि तू चाहे तो चोरी कर या फिर इज्जत से खेती बाड़ी कर।
बेटा बेचारा किस लायक रह गया होगा, सो रोमांचक धंधा छोड़ खेती से लगा। तब जो दादी का जो व्यवहार था उस, उनके उस व्यवहार से वो चोर इतना प्रभावित हुआ कि उसने चोरी करना छोड़ दिया और खेती का कार्य करने लगा। सालों साल लगा रहा। जब मैंने उसे देखा तो बड़ा भला मानुस बूढ़ा लगा मुझे, डरा डरा हैरान सा। लेखिका कहती हैं कि दादी के प्रभाव में आकर चोर ने चोरी करना छोड़ दिया और वो खेती बाड़ी करने लगा और जब मैंने उसे देखा तो मुझे वो बड़ा ही भला मनुष्य लगा, बड़ा ही अच्छा मनुष्य लगा। इस तरह से दादी का जो प्रभावशाली व्यक्तित्व था, जो भी उनके उस व्यक्तित्व के संपर्क में आता था, उसका चरित्र पूरी तरह से बदल जाता था। आज के लिए बस इतना ही। ओम नमः शिवाय।